पिडान में किने नेक्स्ट फंब प्र इंट्रेस्टिंग एक्जंप्पल डिगाडिघ लाई का एटेमुट मसीन ट्राशक्ट्स के के एक्सम्हाइम के सारी की इसलने, भी फिल्डिक, किन एक लुट्द अगरेदेरcc, अब्सम्हाई से कोई भी ज़क्वत विध्डोल किया सं इसले स्टेफ फॉल गुरू फर्स्ट पन एंट्रिंग एक्वेस्टेड अमांट एंटर करने के बाद जास्त आपको रिसीब किया हुआ सम्केश इन फॉर्म वाव थू थाव थावन नोट्स इन फ़र्म फाइव थावनडिट नोट्स इन फॉर्म फॉर्म प्रॉर्म और प् क्या है फिस्त वन इसन इंट्यम मशीन एट्यम मशीन के के सिश में है इनिसुली सबसे पहले अमाउंट आल्ले अविलो गा इस्वन इसमीं एट्यम मशीन है इन दर्टिश के में आल्रेट इंटिस तोटल अवयलीवल 500 टाइप अब लुट्समें एच टॉटल अवयलीवल 1000 टाइप आपूध लुट्समें ईसे सी एते मसीन के रिस्पेक्ट में इनीचिली cob मशीन किने रिएंट्स जीन समर्तकी तोटल कितने टरे क्रेट होंगि रिएक्ट ऑःप ट्रेटे ट्रेवर्ल को सब्सक्राइब करने के लिए ट्रेटेटेश के अजeb मुषन bes 가벹ो हैं यू मूंट में है 1,000 same as 500 type के भी available note कि तोटल also 2,000 same as 1000 time चर्वें 100 type के total 100 कितने notes है 1,000 नीश सभी के सब पर इनिशली total available notes कितने 1000 types of 2000 types के भी 1000 note found हो रहा है 500 type के भी 1000 note found हो रहा है 100 type के 500 type के भी 1000 note भी बड़ेवल नंदेन बाद केसे संपग पांध क्या रहां का एंट्रीन्ट रिक्वेस्टेड एमों जैसे आप की बोड्स यह याँ एक कि वोर पीमज फिल-डूर रिक्वेस्टेड इमांट शंथिंग Eng0 मांट like a 7400 यार इंटरेस्किक फूर डौलिण विद्राइक से 2 1 परढ़ेट सेवेंटी-たफोर ट्रिंड एमॉंत्थ और संथिग seven Three nine hundred seven T nine hundred है क نے which you came to date 7900 टा इसके हन्तिक aún परहौर्श दिकल्टिंड कीश्टे तो टा नियक्स्न कम्पीट रोने केस के पर रेस्पेक्स्ट गूर्ण कि कितने तक करना पुछ से एक बशनेगे से इस पर सन को कितने ताइस के नोट धुर्ट पर रहेंगे वन तू थाओद फाइव घंड और पॉड घंड और इसके करने तो थाओड थाओद आफके कि बाइ आगा टुटावल नोट पॉवाट करना है शेक्स मल्टीप्लाइबाइबाइब टू थावरेंड टॉटल अमाउंट इस परसेन को कितना रिशी हो चुका है 7900 minus 6000 difference कितना है इस case में 1900 difference is mut Mr險 llan तो अगÏं remaining amount कितना फॉए करना 1900 1900 की and next time पॉएड क्या करें 500 टाइप नोर्म स्ससक्राइब को सबसे पहले 2000 टाइच के 100 types इस sequence को follow करेंगे 1900 के case में 500 type पे total कितने node पॉइड करना पॉइड करना पॉइड करना पॉइड हो only 3 node अगर 3 500 type पे 3 node पॉइड करना 3 node means equivalent to 1500 then again remaining amount कितना उच रहा है 400 लेकिन currently 500 type पे कितने node पॉइड हो रहा है again 3 node 3 multiply by 500 then 1500 अभी टोटल amount के total cash कितना पॉइड हो चुका है 7500 remaining amount कितना 400 means 500 then 100 100 type के node कितने पॉइड करेंगे इस case में 4 node 100 type के 4 node पॉइड करेंगे 400 ने remaining amount कितना पॉइड का 0 means again 4 node इस case में इस case में 4 multiply by 100 this is the total withdrawal amount with respect to given requested amount one things दूसरा के सब्सक्राइब total 2000 3 node पॉइड करें 2000 type के अगर machine से 3 node already withdrawal हो चुका है remaining note कितने पॉइड है इस case में 100 type के कितने note बचेंगे 100 type के 4 node रिशी हुए then remaining notes कितने बचेंगे अभी machine के पास 996 इस दा अवेलेवल कंडिशन आफ्टर बिड्रॉइं 7900 then other possible case इस type से finally multiple transactions of transactions complete बचेंगे लिवाग then possible case क्या बचेंगे हो सकता है 2000 type के only 2 node अवेलेवल है and 500 type के only 1 node अवेलेवल है या फिर 2000 type के 5 nodes अवेलेवल आफ्टर और 500 type के अवेलेवलेवल नोट के लिए 1 100 type के only 2 node like that in next possible case next time फिर सेगा transactions पर फुर्ण को ना next time एंटर किया requested amount is something 7400 in next case next case में जब भी amount बट्डोल करेंगे तो amount बट्डोल करने case में currently requested amount कितना है 7400 इसके corresponding provide क्या करना है again total 2000 total 500 or total 100 like that 7400 के case में total सबसे पहले चेक करें availability of the notes हो सकता है machine के अंदर currency available नहीं नोट्स अवेलिवल नहीं तो availability चेक करने के लिए सबसे लिए करें total available money और total money total money क्या रहे है इस case में total 2000 total 2000 कितने इस case में currently 5 multiply by 2000 5000 इस 5 multiply by 2000 इस 10,000 total नहीं कितना 10,000 प्लस calculate क्या करना 500 500 टाइप का अउली यह की note है इसका मतलब गया इस case में total 500 multiply by 500 total 500 का वेलिग गया 1 1 multiply by 500 इस also 500 then plus next time मैं addition क्या कराएंगे total 100 multiply by 100 total 100 के इस 2 multiply by 100 इस 200 total machine के पास total available money कितना current case में 10,500 500 10,000 500 plus 200 is 10,700 current case में अगर देखाया है तो currently machine से amount withdrawal करना पॉसल है क्या हूंकि total available money कितना है इस amount कि situation में withdrawal करना पॉसल है total money if total money is greater than requested amount requested amount कितना है current case में 7,400 और total available money कितना इस case में 10,700 इस का मतब क्या currently money withdrawal करना पॉसल है इस case में other possible case क्या है available note कितने only one उसके प्रोवाइड़ी भी कितने कर सकते हैं only one 1,500 type का only one note पॉइड के तेन total कितना हुगा 6,500 then 200 type का only two note available तो कितने note पॉइड करना पॉसल है इस case में amount कितना पॉइड करना पॉसल है इस case में amount पॉसल है इस सारे possible situations होंगे one by one सारे situation discuss करेंगे इस problem को solve करेंगे next one what is the step for creating for that kind of application इस case में आपॉसल है आप्ली केशन को create करेंगे तो सबसे पहले मैं steps general manner में provide कराम means total required steps क्या होंगे अगेज में आजिव करो गाँजा available no dash like that 1000-1000 फर्स्ट्रेवरीक्राइड बेरिवल डेकलेरेसंस फॉस्स्रेक्वड़ीक्राइड क्या प्रोवाइडंग वेरिवल डेकलेरेसंस सबसे मैं जन्रल में जन्रूस में टूटल सिट पॉड़ीक्राइड वेरिवल्स इसे कि बया को सबम्सक्री ब घंध को अगर करने करेंगे लहने टोल इसके में से अगनेर से टाइप के कितने लोड मेंस्य करने के लिए टोटल वरिष कोने हीज़ त्रीवरिफ 2 दो तर्वेंट तर्विंग तोटल हम इंट थी वरिवल्स पॉर रेप्रेंट इंटीने दौट्वट छी उनीस नेकिन चंटाल नेकिस्ट इंट टाइप के किन नोट्ट पॉर रहा हैं मिस्ट टोटल थाल थालिव के कि सब्सक्राइब करने के लिए यह भी टोटल अवेलिवल मनी को स्टूर करने के लिए अगेन के रिकॉर्ड हुआ सब्सक्राइब करने के लिए अवेलिवल करने के लिए अवेलिवल करेंशी ओल्रीवल को डिफाइब कर लाएंगे यह ग्लोबल वरिवल देन रिट करेंगे अवेलिवल्य एमाउंट लाइक का 7400 और अदर विए रिक्वेस्ट इमाउंट थर्ड स्टेप क्या रहेगा सब्सक्राइब करेंगे लाइका 75 रूपीश 80 मशीन से विड्रोल करने पॉस्वल नहीं इसके सबसे पहले चेक करने पढ़ेगा अमांट शुट मुल्टीपल अगर अगर मुल्टीपल द्रमेंडर क्या घाएगा 001 बिकंप्र इस चेक करना है इस च्रफ्याइक्शन करना पॉस्वल्य देन अग्स्ट टोटल अवेलिएबल मनी इनिशली मनी अवेलिए लेकिन सब्सक्राइब आप्टर पर्फॉर्मिंग एं ट्रांजक् और 100 टाइप आप मोट एवरी टाइम इस्टाइश से टोली में से एमांट भी डिक्रीज होता जाएगा डिक्रीज होने केसे में हो सकता है पर्ट्वलर केस में चेक करना पड़े है टोटल अवेलेबल मनी है कि नहीं इस प्रोवाइड करने की रिस्पेक्ट में अगर अवेले और एमांट भी फ़वाइड का मल्टीपल है तो इस केस में ट्रांजेक्शन को कंटीनीव करना पॉस्वल है तो इस केस में सबसे पहले केलिक्लेशन किसके लिए प्रोवाइड करेंगे 2000 तो नेक्ट नाम फिप्टी स्टेप में केलिक्रीट करें टोटल इस बिड्ड्रॉल 2000 देन 2000 टोट करनेका देन प्रोवाइड क慌नें 500 टाइप्स ऑफ नउट मैंगेजिंग 500 गांख सेस मैंगी सपोश्टैर किसी पट्रोवाईड करनेकां यगा त्पने पार्वाइड करें ब्रोटल 2000 टेप्सले तोटल मनी पिने लेकिन इस कई मां नहीं दो हम आखने तोट ललेकिन इस प्रहाइज एक करना पुछिंवर्थ के लिए、、ि करेंगे नेक्स नाइग आप चेक करेंगे इस अगर सारे के सारे ट्राइक्शन सक्सेश्पी पर्फूम होगे दैन फाइन फाइनली एमाउंट क्या होना चाहिए आप्र पर्फूम कंप्लीड ऑप्र एमाउंट्स उड्वी क्वेलें टु जी रहा है इसके मतब क्या है मुट्प्लीट इसके माँ बात में भी जेस्ट सोर्स कोड के थूप पर बाट करेंगे फाइनली लास्ट केस और नाइन्थ केस देन डिस्प्लेइं आउट्पूट फाइनली इसकेस उन डिस्प्ले क्या गरा है आउट्पूट मिस के स्टाइब के कितने नोट्स रिशीव हुए इसे इन स् से एंटौलम पर्फूट करें हो सकता है यह उपरेशन्स शीन में लिए कंप्रिटली राइट करना पॉसलियों फैसकेस मां प्रीवेस स्टेटमेंट में क्लियर कुरों वूराइटिंग नेक्स्ट स्टेटमेंट राइक बाट इनिशी फर्स्ट वन फर्स्ट इस्टेप के बज़ाई ओर लिए इंध मैं लेघें से लिए कितने शुर्यसे ने रिकॉरइड है हुआ जैरा रेट वैацион फर्स्ट वान डेट लेगो रिंट करने के लियुँ कि महिं स्क्रण वेरें में थो टेल फ़ैों लेट मैं लिए जो 600 फाइए total 100 इनिशल वैलु ग्यार गरेंगा यहाँ 1000 1000 1000 first one इंटीजर प्लस इस केस में जब total money क्यालिफट करें total money integer की range में पॉस्ट इन्युवाश्ली वैर्युर्स का डेटा टाइप उसका करेंगे यह लॉंग इंटिजर और सिंप्ली लॉंग डिटा टाइप क्या फॉलो करना चाहिए इस केस में लॉंग टाइप लॉंग है टोटल 2000 इक्वाइस टू वन थाउजेंड सेमेस टोटल 500 इस एक्वाइस टो अगें 1000 निसा भी इनिशली ट्रे को इनिशलाइस कर रहा है यह टोटल 100 इक्वाइस टो अल्सो 1,000 इसके लाभा अधर रिक्वाइस कर रहा है लॉंग टेन प्रोवाइड टोटल 1000 हाव ने टोटल 1000 साथ प्रोएड इट तोटल 500 एंड टोटल 1000 सुर्ई 2000 कॉमा 500 कॉमा वन हंड़ेट इताइस पिलोट स्क्राइब कराने के बार इसतों कि समय क्राएं आख requested amount read करेंगे लिए variable create करेंगे as a amt fourth variable as total available money in the machine is total money calculate करने के बाद किसी separate variable machine कराएंगे as a total like that these are eight required variables in this case then second step just to note down कराया था reading inputs or reading amount amounts को keyboard से read कराने के लिए simply use करेंगे print tab and requested amount or withdrawal amount enter amount then scanf scanf percent d m percent of amt next one amount bid roll करने के जाश्ट आश्ट आश्ट स्टेप क्या रहेगा इस है नेक्स स्टेप क्या नोट डाउन करा है जस्ट अभी देन चेकिंग मल्टीपल आफ हंड़ेड मी से amount के के सब्सक्राइब पॉस्विल किसका है valid amount or not requested amount suppose that amount enter किया like 375 375 के किसमें 300 तो प्रोवाइड करना पॉस्विल हो आगया not possible देने इसकेस में possible किसके हो है amount विए multiple इस ताइप के notes पॉस्विल करना पॉस्विल आइधर 2000 और 500 और 100 इस 100 500 और 200 तीन नमबर multiple किसके हैं all are multiple of 100 तो इसकेस में अगर amount 100 का multiple है then 100 का भी multiple होगा 500 का भी multiple होगा 2000 का भी multiple हो इसलिए condition किसके respect में चेक करेंगे 100 के respect में next one a4 amount given amount is multiple of 100 इसकेस में चेक करना चेक दा given number is multiple of 100 और not अगर 100 के multiple नहीं है इसकेस में transactions को continue करना पॉस्विल नहीं हो तो इसकेस में चेक करें not multiple multiple नहीं देन इसके करेंगे amount modulo 100 not equals to zero अगरे particular remainder जीरो के equivalent नहीं जैसे 75 375 की का remainder क्या आएगा 75 75 not equals to zero condition is true then true then this case में transactions को continue करना पॉस्विल इसी केस पर ब्रेक करें यूज करेंगे like print tab मीश सबसे पहले कोई warning और error message करा दें print tab insufficient fund or something invalid requested amount invalid amount return back to calling place means control को प्रोग्राम से बाहर सेंड करना देन space पर call क्या करा लाएंगे either exit function exit is a predefined function in c और simply exit के place पर यूज कर सकते like return statement दोनों का मीनिंग और मोर्स है में current case में एक डिट का वर्किंग कर रहा था होल process को टर्मीट करना रिटन का वर्किंग क्या control को calling place पर send करना इस प्लेस पर main function call हो रहा control का रहा रिटन वेक टू आपरेटिंग system exit function भी call करना पॉस्विल और return statement भी राइट करना पॉस्विल होगा इस case में एजूम करके चलना all required header files अल्यदी इंक्रूड़ेड है exit function के respect में इंक्रूड करना हुआ process.s header file next वन अगर condition false false then control का send हुआ outside if और control if से बाहर आचुका इसका में लब क्या है transactions continue करना possible और amount कैसा amount is multiple of 100 अगर amount में प्रेश किया case में something 300 300 अगर उस case में remainder क्या आएगा 300 को 100 से डिवाइड करने पर remainder क्या आएगा 0 0 not equals to 0 condition is false false then control का है बाहर बाहर आए देन next time चेक क्या करेंगे total available money current case में तो money available बड़ सपोज़ रड किसी particular situation अगर total money available नहीं है जैसे इस case में रिक्वेस्टे इंवान फिल किया लाइका 7400 7400 के case में किसी particular case में total money suppose that 100 types 2000 type के कितने note और total 2 note 500 type के total note कितने 3 100 type के total note कितने something 4 तर इस case में total money अगर calculate करने total money calculate करने के बाद असाइन किसमें कराएं variable as total तो सबसे पहले calculate क्या करना है total available money total available money calculate करने का formula यूज़ करेंगे इस case में means total 2000 multiply by 2000 2000 type के two notes है then total money कितना हुआ 2000 के respect में 4000 तो इस case में यूज़ क्या करेंगे ती 2000 multiply by 2000 plus इस current case में 2000 कितने 2 multiply by 2000 कितने आएगा इस case में 2000 then plus next time calculate क्या करना है total 500 total 500 calculate करने के respect में यूज़ करेंगे ती 500 multiply by 500 ती 500 के case में current value क्या है maybe 1000 और maybe 3 अगर current value 3 है तो इस case में total money calculate करेंगे तो इस case में total money क्या है तो ती 500 का value क्या 3 3 multiply by 500 calculation क्या रहा है इस case में 1500 like that next one इसके ज़स्ट वाद आप calculate क्या करना है total available 100 types of notes total available 100 then T 100 multiply by 100 इस case में जो भी multiplication आ रहा है current value कितना है इसका 4 4 multiply by 100 is 400 कितना हुए total 400 इसका मीनिंग क्या हुआ 1500 प्लस 400 तो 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 तालन प्लस 1500 इस 3500 प्लस means 3900 इस case में total money कितना है calculate हुआ 3900 और requested amount कितना है सेविंटी फोर हंडेड इफ टोटल अवेलेबल मनी इस लेस्ट इन रिक्वेस्टेड एमाउंट मीस इफ एमाउंट इस ग्रेटर देन टोटल अगर एक condition to amount कितना currently 7400 greater than total total कितना currently इसके according भी से अगर इस ताइप के notes अवेलेबल है तो तोटल कितना calculate होगा current case में 3900 इस case में amount withdrawal करना possible नहीं है इस case में award करने की need होगी तो इससे जैस्ट पहले display के गाला है प्लस टोटल हंड्रेड मुल्टिप्लाइबाइब है इस case में नेक्स्ट इफ कंडिशन्स में इसको सेम लाइन में राइट करहूं कि इससके जैस्ट आज सी लाइन को continue करहूं प्लस टोटल हंड्रेड मुल्टिप्लाइबाइबाइब हंड्रेड थें कंडिशन्स टेस्ट करें इस case में इफ इफ एफ रेक्वेस्टट इमांट इफ इफ इमांट इस ग्रीटध देन हैं डोटल वैलिई उप एमांट इस greater than total then condition is true condition to just current case में amount के आदा 7400 and total करना calculate को आदा something 3900 इस case में bit roll करना possible नहीं देन अगें क्या display कराने हैं some error message if condition is true then display some message print tab और by using ports function display के करने हैं in sufficient fun in sufficient fun like that then again using exit function or return statement for terminating execution of the program that one next another a second condition false false case case में होगा सपोस्टेट अगर 2000 टाइप के फाइब नोट अवेलिवल हैं same as 500 टाइप के फाइब नोट अवेलिवल और 100 टाइप के फाइब नोट अवेलिवल देन इस केस में amount अवेलिवल करना पॉस्टेटल 2000 टाइप के 500 टाइप के फाइब नोट अवेलिवल देन प्लस टाइब नोट टाइप के फाइब नोट अवेलिवल देन 500 टोटल कितना हुगा इस केस में 13,000 तोटल अवेलिवल मनी कितना मशीन के पास 13,000 वाइब डिड़ अमांट रिक्वेस्टेट अमांट कितना 7,400 इस केस में इमांट विड़ोल करना पॉसिबिल है और विड़ोल करना पॉसिबिल है तो सेम केस कंटीनी करेंगे लाइक देट नेक्स्ट वन केस कंटीनीव करने किस में इस कंटीनीव करने किस में सबसे पहले प्रोवाइड क्या करेंगे लॉजिक के लिए प्रोवाइड करेंगे तो इस case में currently 2,000 type के कितने note provide करना possible है 7,400 के case में only 3 note क्योंकि अगर आप 4 note provide करोगे 2,000 type के तन 4 multiply by 2,000 इस case में total कितना provide हो रहा है इस case में 8,000 जबकि requested amount कितना है 7,400 तो maximum note कितने provide करना possible 2,000 type के इस case में only 3 note 3 multiply by 2,000 is 6,000 6,000 किसके तूप provide हो रहा है using 2,000 types of notes like that then next case condition calculate करेंगे plus provide करने वाद असान किसमें कराएं tt means 2,500, 100 tt equals to calculate कैसे करेंगे 3 note provide करना है possible case क्या होगा amount tt equals to requested amount amount divided by 2,000 amount divided by 2,000 जब integer division परफॉंगा तो amount का value कितना found हो रहा है इस case में 7,400 7,400 को 2,000 से divide करेंगे then इसका integer division किया हैगा 3, 3 is assigned to the variable tt इस case में 3 variables कीट करेंगे like tt 2,500 100 like that currently tt में value क्या सान हो जाएगा 3 1st case 1st condition next one but supposed अभी case में इस case में 2000 टाइप के कितने note required and 3 but supposed अगर machine के पास 2000 टाइप के note कितने अवेले लो only 2 note then इस case में only कितने note provide करना possible only 2 note not a 3 note इस case में again condition है apply करेंगे अगर 2000 का value t2000 से बड़ा है if next condition है apply करें if tt greater than total available 2000 इस current case में total available 2000 कितना है 2 and tt के total 1000 कितना required है 3 required कितने 3 notes available कितने 2 notes इस case में provide करना possible means condition true है condition to miss इस case में 3 note provide करना possible नहीं देकिन 2 note provide करना possible है इस case में tt में क्या असान कराने 2 तो tt के case में असान करने के case में अगर condition true है then इस case में write क्या कराएंगे condition as tt equals to t2000 tt equals to t2000 तो t2000 का value कितना है 2 say tt 2000 equals to t2000 t2000 का value के 2 2 के इसमें tt मिसले tt का new value क्या हुआएगा 2 current situations के according next one current case में assume करना नवर 500 type के 20 note available है like that next one इसके लाबा इस case में then assignment करने के जैस्ट पराद अगर 2 note अगर 2 note provide कर चुए provide कर चुए इस case में perform क्या कराएंगे in that case इस 2 note provide होने के बाद आप total available note कितने बचेंगे only 0 तो 0 के case में क्या उसके करेंगे इस case में t2000 equals to t2000 minus tt minus tt t2000 का value क्या था 2 and tt का value भी और यडिवेश condition true था इसलिए condition true होने के according इसमें क्या हूआ 2 2 minus 2 become 0 0 कि इसमें क्या सानवा जाएगा total 2000 दूसरा possible case क्या है suppose that अगर total 2000 already 1000 available 1000 available then इस case में फिर से try करते है starting से division क्या हो रहा 7400 को 2000 से divide करने पर division क्या रहा 3 इसलिए tt में क्या सानवा जाएगा 3 और total 2000 के तिने 1000 अगर इस condition को टेस्ट करें tt tt is 3 3 greater than 1000 condition is true और false condition is false फॉलसर दन इस case में body part एक जी नहीं डार्क्टी assignment करें total 2000 2000 के वेली क्या 1000 minus tt का वेली क्या 3 difference is 997 विची अगर इसका नहीं वेली क्या जाएगा 997 लाइक देट similar next one अब currently इस परसन को कितना amount प्रवाट कर चुए है 6000 according to 3 node of the 2000 अगर 2000 टाइब के किसी परसन को 2 or 3 node प्रवाट हो चाएगा 6000 amount receive हो चुगा अब remaining amount कितना हो चाए फिर से remaining amount change हो जाएगा remaining amount calculate करने के लिए उसके करेंगा amount equals to existing amount minus tt multiply by 2000 tt multiply by 2000 amount का current value का है 7400 minus tt का value का है 3 3 multiply by 2000 is 6000 difference कितना हो चाएगा 1400 difference is 1400 new value असान के समझा जाएगा amount में this is the new value of requested amount 1400 like that इस current case में 1000 2000 आइप नोट परवाइड करेंगे आप calculate किसके लिए करेंगे calculations पो similarly 500 और 100 तो 500 के case में यूज करेंगे next time calculate करेंगे 500 equals to amount divided by division किसे कराएगे 500 से amount का current value कितना हो चाएग 1400 1400 को 500 से divide करने पर division क्याएगा integer division is 2 then 500 fs में value कैसा नोएगा आप तू like that next one same case 500 के case में possible हो गाएगा 500 आप के 2 to 2 note provide required है required note कितने 2 available कितने 1 थन वर सब्सक्राइब अगर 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 500 टाइप आप या तो सिंगल नोट अविल या फिर 0 प्रिवाइब कितने कर सकते हों लिए 1 कर जाएगा आउटसाइड एफ कंडिशन नेक्स्ट टाइम अगें करेंगे टोटल फाइवन टाइप के टूनवर प्रोवाइड करने के बाद मशीन के पास अवेलियल नोट कितना वजिलना चाहिए 998 then total 500 equals to total available 500 फिर से calculate कराएंगे इस case में calculate करने के लिए rule करेंगा total 500 equals to total 500 minus provided 500 total 500 कितना है currently 1500 500 कितना है 2 difference is 998 assigned to the variable t500 लिए 9998 कि यह जिस्टुनूंत टाइप के टूट प्रवाइट करने गाद अभी मशीन के बाद रिमेनिंग 500 कितने अवे लिए 998-9 सब्सक्राइब करेंगे तोटल इमांट कितना प्रवाइब हो चुका इस पासन के लिए हएं कटना करेंटनी फोर्टीन हंदेड माइनस फाइव फडे सब्सक्राइबएं तेह कितना प्रॉर्ज важно this value is assigned to the variable amount amount का डी वेली क्या है 400 next now similar type से calculate करेंगे 100 type next one calculate क्या कराएंगे 100 same conditions means this one is calculations for 2000 calculations for 500 next one calculation for 100 100 की case में same case में directly provide कर रहा हूं वोली variables के नेम्स रिप्लेश रिप्लेश रहें 100 100 के रिप्लेट करने के लिए अगें रूल क्या है अप्लाई करें 100 OS equals to amount divided by 100 amount का new value क्या 400 400 को 100 से डिवाइड करने पर डिविजिन क्या है का 4 this value assigned to the variable 100 कितना के रिप्लेट है 4 next one second case क्या है अगें if conditions means if condition किसके लिए चेक करेंगे 100 टाइप के 4 नोट अवेलेवन है कि नहीं अभी currently तो 1000 फांड रहा है बड़ सब्सक्राइब एगर 400 टाइप के लिए 2 नोट अवेलेवन देन प्रोइड करने पॉस्विजिन ही अगें same condition apply 100 greater than total 100 अगर ये condition true है इसके इसमें 100 में असान क्या कराएंगे अगें 100 equals to total 100 इसके जैसे अब फिर से amount के लिए होगा है amount equals to amount minus amount minus 100 multiply by 100 amount का current value कितना है 400 minus 100 का वेली क्या है 4 4 multiply by 100 is 400 400 को 400 से subtract करने पाद difference क्या रहा जीरो जीरो असान क्या समुझाएगा amount में amount का value क्या हो चुका है 0 but suppose that अगर 200 टाइप को अगर तूनोट अभी लें तरह ने इसकेस में provide कितने होंगे something 2 अगर तूनोट प्रोइड हुए है इसकेस में क्या है 400 multiply by 2 अगर 100 का value क्या है 2 2 multiply by 100 is 200 डिफरेंस क्या है मैं सान हुचका है 2500 100 2000 का value कितना है 3 500 का value calculate 2 और 100 का value calculate 4 इस टाइप टोटल अमांट कितना हो रहा है 7400 इसकेस अगर आइं गिवन आउट बट सपोर्स टैट मसीन के अदर amount तो अवेलेवल है लेकिन 100 टाइप के अगर 4 नोट अवेलेवल नहीं है तो इसकेस में कंडिशन एप्लाई करेंगे एफो अगर MME से अगर सारी नोट प्रॉपरली प्वाड़ हुआ तो इसकेस में 0 और amount 0 नहीं हुआ है तो इसकेस में मसीन के अंदर 3 ट्रेज के अपड़िंग टोटल 5 टोटल 2000 टोटल 500 टोटल 100 इन दैट केस रिमेनिंग केस कितना हुचा है 997 7500 के किसमें सब्सक्राइब के पास टू नोट प्रॉइब करा देंगे संवेल्य के अगर यह कंडिशन टोटल 2000 इसका मलब ट्रान्यक्शन क्प्रीट करना पॉसिबन लिए इसको रोल वेक कराएं रोल वेक कराने दलब के जो भी सब्सक्राइक्शन हुए थे फिर से एडिशन हो जाएं टोटल 2000 टोटल 2000 प्लस एक कोईश्ट हो एजा कंपाउंड सान्यूंड अपीटर एड क्या कराना इसके इसमें ट्रीट का वेल्यक्शन का वेल्यक्शन का वेल्यक्शन 997 प्लस 3 विकम्स अगें 1000 इसकी निए वैल्यू ट्रेक अंदर फिर से अवेलेबल 2000 कितने हो जाएंगे 1000 सेम एज टोटल 500 प्लस एकोस तो 500 500 कितने ही टू 998 प्लस 2 इस अगें विकम्स 1000 सेमेश टोटल 100 टोटल 100 टोटल 100 प्लस एकोस तो 100 टोटल 100 का वेल्यक्शन का वेल्यक्शन क्या अभी करेंटली कि जीरो देन प्लस टू क्या हो जाएगा फिर से टू बट सब्सक्राइब करेंटली कंडिशन सेटिस्फाइड नहीं हो अख्या है कि नीचली मैंने एजम किया था 1000 1000 लेकिन बट सब्सक्राइब आफ्टर परफॉर्मिंग सटेन ट्रांजेक्शन और एंट ट्रांजेक्शन इस ताइप के कंडिशन एराइज होना पॉसिवल है लाइक देन इसकेस में सारकेस रूबबेक करने के जास्ट वादन फिसी डिस्पी क्या गराने है अगें प्रिंट एप प्रिंट एप सॉरी इंसफिशेंट फंड इंसफिशेंट फंड और जो भी आपको मैसेड इस पे गराना है देन रूबेक अगर एक कंडिशन फॉस अगर एमाउंट का वैली जी रो चुका है जैसे गिविन केस में इनिशिली प्रोवाइड के वह दा फॉर और इसका वैली भी क्या था सम्थिंग वन थाओजन इनिशिल लई तो वन थाओजन के के इसकेस में रोल वैक होगा ही नहीं करें स्टाइडिंग फ़र्स अंजक्शन में एक पॉस्वल ही नहीं है इसकेस में वेली क्या अचा है 996 कंडिशन फॉल जैकर एमाउंट क्या हुच बादा जीरो जैन स्केस में डिस्प्र क्या करा लेंगे वैली आप टोवाइड इड़ क्या दोखण होगा है परी के दिचिए सार्ट का से पौर महिए योड़क हो परिंच awhile t в कृटली टूथाओंट कितने टीप्लाइड राए मि पर्सम्ट c d re द्सक्राइब करना है या स्लेशन डिसके क्या गणान है वेल्य ओप टीटी एल्यों टीटी करेंटेडिली स्के अकॉरडिंग आउट्पुट क्या प्रिंट होगा 2000 तू थाउजंड मुल्टिप्लाइबाइब पर्सेंड के प्लेश पर टी डीका वेल्टी वाद थी है तो थाउजंड टाइप के कितने लूट पॉड़ी में थी सेमेंड दिश्पी कराएंगे फाइव प्रिंट अप 500 multiply by again %D and %D के प्रिंट पर्सेंड पर्सेंड के प्रिंट पर टी डीका रहें 500 Fs नेक्स ताइंड में के डिस्पी जाएगा 500 पूर इट मुल्टिप्लाइब ऐड़ एफएज के वेलुए कि है टू तू नेक्स्ट ताइम प्रिंट टैव 100 100 multiply by percent d slash n then oh इस केस में output का display जाए 100 multiply by ohs का value का 4 this is the final output of given program इस ताइप से इस एक प्रोगाम सभी situation वर्क करेगा for every situation